Hello friends, welcome back to my YouTube channel Sagar study group. और आज हम लेकर आए हैं एम एस वर्ड के लिए हमारी शॉर्टकट की का लास्ट पार्ट, जो कि है थर्ड पार्ट, और इसका हम प्रैक्टिकल करेंगे। तो आइए हम देखते हैं हमारी आज की पहली शॉर्टकट की क्या है। तो हमारी पहली शॉर्टकट की है कंट्रोल प्लस होम। तो कंट्रोल प्लस होम का यूज़ क्या है कि हम अपने, यदि कर्सर हमारा लास्ट में है तो हम अपने सबसे पहले पैराग्राफ पर हम अपने कर्सर को ले जा सकते हैं। इसके बाद सेकंड शॉर्टकट की है कंट्रोल प्लस स्पेस। तो कंट्रोल प्लस स्पेस का यूज़ क्या है कि हम अपने टेक्स्ट जो हमारा हाईलाइट है हम उसको रीसेट कर सकते हैं या डिफ़ॉल्ट फॉन्ट में चेंज कर सकते हैं। इसके बाद हमारी नेक्स्ट शॉर्टकट की है कंट्रोल प्लस वन। तो कंट्रोल प्लस वन का यूज़ क्या है कि हम यदि हमारा पैर, हमारे पैराग्राफ के बीच में हर लाइन के बीच में हमें यदि एक एक लाइन का अंतर देना है तो हम कंट्रोल प्लस वन का यूज़ करेंगे। और यदि हमें अपनी लाइनों के बीच में दो दो लाइन का स्पेस देना है तो हम कंट्रोल प्लस टू का यूज़ करेंगे। और यदि हमें 1.5 लाइन का स्पेस देना है तो हम कंट्रोल प्लस फाइव का यूज़ करेंगे। इसके बाद हमारी नेक्स्ट शॉर्टकट की है वो है control plus alt plus one. तो इसका क्या है use, control plus alt plus one का यूज। तो इसका यूज है कि हम चेंज टेक्स्ट टू हेडिंग, मतलब हेडिंग में हम अपने चेंज कर सकते हैं, पहली हेडिंग बना सकते हैं। और इसके बाद सेकंड शॉर्टकट की है control plus alt plus two. तो इसका यूज क्या है कि हम अपनी जो हमारी change text to heading second, मतलब सेकंड हेडिंग में हम इसको कन्वर्ट कर सकते हैं। फिर इसके बाद है control plus alt plus three. तो इसका क्या है, हम तीसरी हेडिंग में हम अपनी टेक्स्ट को चेंज कर सकते हैं। फिर इसके बाद हमारी नेक्स्ट शॉर्टकट की है एफ वन। तो एफ वन का यूज है कि हम अपनी ओपन हेल्प ले सकते हैं, ब्राउजर से ऑनलाइन हम अपनी हेल्प ले सकते हैं। फिर इसके बाद नेक्स्ट शॉर्टकट की है शिफ्ट प्लस एफ थ्री। तो शिफ्ट प्लस एफ थ्री का यूज बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि हम अपनी सेलेक्टेड टेक्स्ट का केस चेंज कर सकते हैं, उसको अपर कर सकते हैं, लोअर कर सकते हैं और सेंटेंसेस केस में रख सकते हैं। इसके बाद हमारी नेक्स्ट शॉर्टकट की है वो है alt plus shift plus D. तो alt plus shift plus D का यूज क्या है कि हम इंसर्ट दी करंट डेट, मतलब हम आज की करंट डेट को हम, मतलब जैसे कि हमारी आज की डेट डालना है तो हम आज की डेट को हम डाल सकते हैं। फिर इसके बाद है control plus shift plus T. तो control plus shift plus T का यूज क्या है कि हम आज के टाइम को डाल सकते हैं, जो आज हमारा करंट टाइम चल रहा है उसको हम आज डाल सकते हैं। फिर इसके बाद नेक्स्ट शॉर्टकट की है control plus seven, sorry F seven. तो एफ सेवन का यूज क्या है, हम स्पेलिंग चेक कर सकते हैं, डॉक्यूमेंट्स की टेक्स्ट की स्पेलिंग को चेक कर सकते हैं। आइए हम अपना प्रैक्टिकल करते हैं। तो आइए हम अपनी फर्स्ट शॉर्टकट की का प्रैक्टिकल करते हैं। जैसा कि हमने बताया था कंट्रोल प्लस होम, तो कंट्रोल प्लस होम का यूज क्या बताया था हमने कि हमारा यदि कर्सर लास्ट में है तो हम कंट्रोल प्लस होम का यूज़ करके हम उसको अपने सबसे पहले पैराग्राफ पर ले जा सकते हैं, जैसा कि आपने इसमें देखा है। इसके बाद हमने सेकेंड शॉर्टकट की बताई थी कंट्रोल प्लस स्पेस। तो कंट्रोल प्लस स्पेस का यूज़ क्या बताया था हमने कि हम रीसेट हाईलाइटेड टेक्स्ट को डिफ़ॉल्ट फॉन्ट में चेंज कर सकते हैं। जैसा कि हम देखते हैं, जैसे कि हम इसको फॉन्ट को साइज़ को बढ़ा लेते हैं, फॉन्ट की साइज़ को बढ़ाएँगे, फॉन्ट की साइज़ को control plus shift plus greater than, sorry control, दूसरे इसको देखते हैं, इसको सिलेक्ट करो, इसकी साइज़ को बढ़ाओ, control plus shift plus greater than, तो इसको हम अपने डिफ़ॉल्ट फॉन्ट में चेंज कर सकते हैं। किसका यूज़ करके? कंट्रोल प्लस स्पेस का यूज़ करके। तो कंट्रोल कंट्रोल प्लस स्पेस का यूज़ करके, सॉरी कंट्रोल प्लस स्पेस का यूज़ करके हम अपने देखो यहाँ पर डिफ़ॉल्ट फॉन्ट जो हमारा सही साइज़ होती है 11 नंबर की, उसमें हम इसको कन्वर्ट कर सकते हैं। फिर इसके बाद है कंट्रोल प्लस वन, तो इसका यूज़ बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो इसका यूज़ क्या है कि कंट्रोल प्लस वन, तो हम पहले अपने पैराग्राफ को सिलेक्ट करेंगे। यदि हमें अपने पैराग्राफ की इन दो लाइनों के बीच में एक एक लाइन का अंतर चाहिए तो हम कंट्रोल प्लस वन करेंगे। तो कंट्रोल प्लस वन करेंगे तो अभी तो एक एक ही लाइन का अंतर है। यदि हम कंट्रोल प्लस टू करेंगे तो हमें दो लाइन का अंतर दिख रहा है इसमें। फिर इसके बाद हमने नेक्स्ट शॉर्टकट की देखी थी कंट्रोल प्लस फाइव। तो कंट्रोल प्लस फाइव का यूज हमने क्या बताया था कि वन पॉइंट फाइव की लाइन का हम इसमें अंतर कर सकते हैं। तो कंट्रोल प्लस फाइव, देखो हमारे इसमें बीच में अंतर हो गया है वन पॉइंट फाइव की लाइन का। फिर इसके बाद हमारी नेक्स्ट शॉर्टकट की हमने बताई थी control plus alt plus one. तो control plus alt plus one का यूज क्या बताया था हमने कि हम अपनी पहली हेडिंग को बना सकते हैं। तो पहले हम इसको कंट्रोल प्लस जेड से अंडो करेंगे, हाँ, और इसके बाद हम देखेंगे कि कैसे हम अपनी हेडिंग को बना सकते हैं। तो इसको पहले हम सिलेक्ट करेंगे, जैसा कि हमें इतना देखना है कि इतने की हमें पहली हेडिंग बनानी है, तो हम क्या करेंगे control plus alt plus one use करेंगे, control plus alt plus one का, तो हमारी ये पहली हेडिंग बन गई। इसके बाद हमने देखी थी control plus alt plus two. तो control plus alt plus two का यूज क्या बताएँ कि यहाँ से हम इतना सिलेक्ट करेंगे, मतलब जितना भी आपको सिलेक्ट करना है इतना सिलेक्ट करके हम अपने कीबोर्ड से control plus alt plus two का यूज करके हम अपनी दूसरी हेडिंग को बना सकते हैं। इसके बाद हम तीसरी हेडिंग बनानी है तो हम इसको सिलेक्ट करेंगे और control plus alt plus three का यूज करेंगे, तो हमारी ये तीसरी हेडिंग बन गई। फिर इसके बाद हमने नेक्स्ट शॉर्टकट की बताई थी F1। तो F1 का यूज क्या है कि हम अपने ब्राउजर से हम अपनी हेल्प ले सकते हैं। तो F1, तो F1 का हम यूज करेंगे।
तो F1 का यूज़ करेंगे हमारी ये हेल्प खुल जाएगी। एक मिनट, यहाँ पर अभी नेट चालू नहीं है के कारण हमारी F1 का यूज़ नहीं हो पा रहा है। फिर हमने इसके बाद नेक्स्ट शॉर्टकट की देखी थी शिफ्ट प्लस एफ थ्री। तो शिफ्ट प्लस एफ थ्री का यूज़ क्या है कि हम अपने सिलेक्टेड टेक्स्ट का हम केस चेंज कर सकते हैं, उसको अपर केस में ला सकते हैं, लोअर केस में ला सकते हैं और सेंटेंस केस में ला सकते हैं। तो आइए हम देखते हैं, पहले हम अपने पैराग्राफ को सिलेक्ट करेंगे, फिर इसके बाद शिफ्ट प्लस एफ थ्री का यूज करेंगे। तो हम पहले अपनी फंक्शन की को खोल लें, फिर शिफ्ट प्लस एफ थ्री का यूज करेंगे तो हमारी ये अपर, अपर केस में पूरा हमारा ये पैराग्राफ हो गया है। यदि हमें इसको लोअर में करना है तो हम इसको फिर से वही करेंगे, पहले फंक्शन, फंक्शन की को खोलेंगे, फिर शिफ्ट प्लस एफ थ्री का यूज करेंगे तो ये हमारी लोअर केस में पूरा हो गया। फिर इसके बाद हम फिर इसको हम फंक्शन की को खोलकर शिफ्ट प्लस एस थ्री करेंगे तो ये हमारे सेंटेंस केस में हो गया है। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching video, like share and subscribe my YouTube channel.